भारत के प्रधानमंत्री जब जी-20 देशों की पंक्ति में खड़े होते हैं तो पाकिस्तान के दिल में तीर चुभता है। ये कहना है पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ के भाई और पाकिस्तान मुस्लिम लीग के प्रमुख शहबाज शरीफ का। भारत का सम्मान और तरक्की देखकर पाकिस्तान के सीने पर सैकड़ों तीर चुभते हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान की सियासत में इन दिनों भारत का नाम सबसे ऊपर चल रहा है। 25 जुलाई को पाकिस्तान में आम चुनाव होने वाले हैं और यहाँ के हर राजनीतिक दल के जुबान पर इन दिनों भारत और पीएम मोदी का ही जिक्र सुनाई दे रहा है। कोई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पर अपनी राजनीति चमकाने की कोशिश कर रहा है तो वहीं शहबाज शरीफ का कहना है कि भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई कैसे लड़ी जाए ये पाकिस्तान को भारत से सीखना चाहिए। भारत में भ्रष्टाचार को लेकर पूर्व प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव और जे जयललिता पर कार्रवाई की गई, जबकि पाकिस्तान में जिसने अरबों के स्कैम किए हैं वही लोग चुनाव लड़ रहे हैं और उपदेश भी दे रहे हैं। शहबाज ने कहा कि आज हिंदुस्तान जी-20 में जाता है और हम तमाशा देखते रहते हैं। शहबाज शरीफ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये सारी बातें कह रहे थे। इस दौरान उनकी पूरी बातचीत में भारत की तरक्की से जलन साफ दिखाई दे रही थी।